मैं आपको एक छोटा सा वाकिया सुनाना चाहता हूं जिसे मैंने बहुत महसूस किया है बात है एक ईद की सुभा की जब मैं साथ बज़े वारी जमाद पढ़ना चाहता था लेकिन देर हो जाने की वज़ा से रास्ते से ही दूसरी मज़िद का रुख किया जहां आट बज़े की नमाज थी सो मज़िद में सिवाए मेरे और मेरे बच्चों के एक या दो ही लोग चलते फिरते नजर आ रहे थे कुछ देर मेरी नजरे मज़िद के इंटरेंस पर पड़ी जहां एक बच्चा जिसके उम्र गालिबन आट से दस साल की होगी बड़ी खुशी से मज़िद में दाखिल हुआ उसकी चाल मानो एक खेलते वे हीरन जैसी थी मज़िद में ज्यादा लोगों को ना पाकर वो हमसे करीब ही आकर बैट गया मैंने देखा उसकी आँखे खुशी से चमक रही थी कुरता पहजावा और टूपी पहन कर आखों में सुरमा लगा कर वो जिस अंदाज में था मानो उसने ईद की इस सुबह की बहुत पहले ही से तैयारी कर रखा था कुछ देर वो यहाँ वहाँ सरकता खेलता आखिरकार एक जगा बैट गया उसे देखकर मेरे मन में ख्याल आया कि ईद की दिन था पार, थो कोई बच्चे अकेले नमाज में नहीं आता अक्सर बच्चे अपने अबबा के साथ अपने वालित के साथ होते है जैसे कि मेरे बच्चे भी मेरे साथ थे उसे देखकर मुझे ये लगा कि वो जरूर कोई यतीम है और शायद बाप के ना होने की वज़ा से अकेले आया है जिसे शायद उसकी माने तैयार करके इस एद की खुश्यों को मनाने की पहल करने भीजा हो हाँ दोस्तो एद की नमास पढ़ना है मैं इन ख्यालों में ही था कि उसे देखा कि वो एक पिलर से लगकर खेलते खेलते सो गया मैंने सोचा शायद ईद की खुश्य से वो सुबा जल्दी उठा और अपनी इंडा गई हो मैं इन ख्यालों में ही था कि इमाम साफ की तक्रीर की आवाज ने मुझे इस ख्याल से हटा दिया और अब मजजित में कुछ और लोग भी दाखिल हो चुके थे धीरे धीरे लोगों का मजमा बढ़ने लगा थोड़ी ही देर में मैं दोबारा बच्चे की तरफ मतवज़ा हुआ और देखा कि इमाम की तक्रीर की आवाज से वो उटकर बैठ गया उसने दोबारा अपने खुशियों को बटोलना शुरू कर दिया लेकिन अब जैसे उसकी आँखे हर एक आएवे नमाजियों को बारी बारी दीख रही थी जैसे वो उन्हें देखकर किसी अपने को तलाश रहा था वो धीरे धीरे सरकता आगे की सफ में जाकर बैठ गया जो कि खाली थी मैं तक्रीर सुनने लगा और वक्त आया की मजजिद पूरी भर चुकी थी और मुजदिन ने एकामत देना शुरू कर दिये हम सब नमाज के लिए खड़े हो गए बस नमाज शुरू होना ही था कि मेरी आँखे दोबारा उस बच्चे पर पड़ी लेकिन इस बार उसके चहरे की सारी खुशिया गायब थी मानो किसी ने उसके सारे सपने सारी एद की तैयारी पर पानी फेर दिया हो वो आगे की सफसे भीड के बीच में से होते हुए पीछे की और आ रहा था पाहर की और आ रहा था दरसल वो खुद नहीं आ रहा था उसे लोग पीछे कर रहे थे वो एक कतार से दूसरे कतार पर आता तो वहां के लोग उसे पीछे कर देते फिर उसके पीछे के कदार के लोग और पीछे कर देते मेरा दिल जाहा कि उसे अपने करीब बुला कर अपने बच्चों के साथ खड़ा कर दूँ लेकिन मैं थोड़ी दूरी पर था और तब तक कुछ लोग रकात बान चुके थे और इसी तरह मैंने उसे आखरी सफ तक पीछे जाते हुए देखा और आखिरकार वो मेरी नजरों से ओजल हो गया इमाम साथ तद्बिर दे चुके तो मैंने भी फौरी रकात बान ली बात नमास के मैंने बहुत तलाशा उस बच्चे को लेकिन वो कहीं नजर ना आया मुझे मानो ऐसा लग रहा था कि मैंने कोई गुना कर लिया हो कि अगर वो एक यतीम था तो मुझे और मस्जिद में तमाम लोगों को उसे अलग दर जा देना था लेकिन हम सबी ने उस बच्चे को जो सबसे पहले आकर मस्जिद में दाखिल हुआता उसे धक्के दे कर एक बाद एक सबसे पीछे कर दिये मुझे तो ये भी नहीं मालुम हुआ कि क्या उस बच्चे को मस्जिद के अंदर जगा मिली भी होगी क्योंकि ईद के दिन तो मस्जिद पुरा पैक हो जाता है काश की मैं उस बच्चे को ढूंड पाता और उसे मुस्कुरा कर देखता और उसके सर पर हाथ फेर पाता अब मुझे अफसोस भी हुआ और घुसा भी आया उन तमाम लोगों पर जिन्होंने उसे इतना पीछे कर दिया कि उसे शायद अपने बाप के ना होने का एहसास दिलाया हो मैं इस वाकिये को और उस बच्चे को आज तक भुला नहीं पाया हाँ दोस्तो ये इसलिए हुआ कि मजजिद में आने वाले बेच्टर लोगों के दिमाग में ये भर गया है कि बच्चे के सफ में रहने से नमाज ही नहीं होगी और नतीज़तन जाने में अंजाने में हमने एक शायद यतीम या एक गरीब बच्चे को अपने बीच में खड़ा होने नहीं दिया जबकि उसका हक था क्योंकि वो सबसे पहले आकर बैठा था वहाँ मेरे दोस्तों ये किस तरह का अमल है हमारा जबकि ये बात साबित है कि बच्चों को मस्जिद में आने दिया जाए उनकी होसला अवजा ही की जाए जबकि इसलाम ये सिखाता है कि अल्ला के नजदिक कोई भेदवाओं नहीं यहीं नहीं मैं तो हर नमाज में उन बच्चों को देखकर अफसोस करता हूँ उन लोगों पर उन बुजर्गों पर और जवानों पर जो हमेशा बच्चों को बिना हिकमत के साथ ऐसे पीछे धखिलते ही कि बच्चों की आँखे देखकर लगता है मानो वो बद्वाए दे रही है मानो उनके कॉन्फिडेंस को किसी ने तेज छूरी से चीर दिया हो अब इस मामले पर चुकि हमारे इमाम भी बहुत ज़्यादा नसीयत नहीं करते लोगों को सो यह मामला ऐसा बन गया है कि बच्चों को जिनके उम्रत 10-12 यहां तक की 15 वालों को भी पीछे कर देते हैं यहां तक की बच्चे नमास सुरू कर चुके तब भी उन्हें उठा कर या धकेल कर पीछे कर देते हैं और जब पीछे के सफ में दूसरे बड़े आते तो वो वापस उन्हें पीछे कर देते और फिर यही सिलसला जारी रहता है, यहां तक इबच्चे एक्तम से पीछे हो जाते हैं मैंने तो यहां तक देखा हूँ कि बच्चों के आँखों में आसु तक तेर जाते हैं नमाज के हालत में इन बड़े और बुजर्गों की इस रवईये से हम उन बच्चों को उठा गर पीछे कर रहिए, जो फजर के वक्त भी उठकर सबसे पहले मजद में दाखिल हुए और आगे सफ में जाकर बैठे हैं कुछ बच्चे तो पहले ही से जाकर मस्जित के कोने में खड़े हो जाते भले ही पूरे मस्जित के मुसले जो खाली रहे क्योंकि उन्हें पता है कि चार रकात खता हुए तक आखिरकार उन्हें बिल्कुल पीछे कर दिया जाएगा और कभी कभी तो ताज्यू बता है कि उस कोने में खड़े बच्चे को भी दर्वेजी की ओर धखिल दिया जाता है अगर मस्जित पूरी भर गई हो और देर से आए वे आखरी रकात में पहुंचे वे लोगों को अगर जगा ना मिले तो मैंने खुद कहीं शरारती बच्चों से महब्बत के साथ बात किया उनसे मिला, सलाम में पहल किया, उन्हें मरतबा दिया तो नतीजे में वो बच्चे अब सिंसेरली नमास पढ़ते फिर भी बच्चे अगर शरारत कर लें तो हम उनसे दोबारा महब्बत से पेशा है इसलाम का तरीका तो वो है जिसने बड़ो बड़ो को ठीक कर दिया और ये तो हमारे बच्चे हैं और इस बात को लेकर मैंने कई मरतबा लोगों को समझाना चाहा और लोगों से बात किया लेकिन नतीजा ये देखा कि इनके दिमाग में एक किसम का ताला लगा है और वो उससे उपर नहीं सोचना चाते है कोई ये जवाब देता ही कि कंधे से कंधों का मिलना जरूरी है तो मैं पूछता हूँ कि क्या कोई नाटा आदमी या बहुत उचा आदमी अगर सफ में आ जा तो आप उसे उठा कर पीछे फेक दोगे कोई ये जवाब देता है कि शरीयत में बच्चों को सफ में खड़ा करना मना है अफसोस कि इन्होंने अपनी नई शरीयत बना दिये ताजुब हुआ उस वक्त जब यही लाइन एक बड़े मस्जिद जो कि किसी इलाके का मरकज भी है वहाँ के इमाम ने भी यही कहा लेकिन थोड़ी बाच्चित के बाद कहा कि यह हमारे ट्रस्ट का रूल है जैसे ट्रस्ट के रूल को शरीयत के उपर लाद दिया हो खैर, बच्चों को हम बच्पन में मस्जिद से दूर कर रहे है अपने इस अमल से जबकि उनमें ये आदत डाननी है कि उन्हें मस्जिद में आकर खुशी मिले वो मस्जिद में आना सीखे उन्हें मुसल्मानों की इच्टिमाईयत और मजभूती का पता चले उनके अंदर कॉन्फिदेंस आये और सबसे पहले तो उनके अंदर मस्जिद में आने का और अल्लाह और दीन से रिश्टा बढ़ाने का जजबा और आदत आये उनके अंदर लेकिन हमारे बड़ों को इन बातों से क्या उन्होंने बस जैसा लोगों को करते पाया या सुना उसी पर अमल वर्पा हो गए आईए अब जर्ब मुफतसर में इस बात को जाने कि क्या वाकए में शरीयत बच्चों को मस्जिद में आने से या बड़ों के सफ में खड़े होने से रोकता है नहीं बलकि हमारे सामने ये बात है या ला के रसूल सल्ली लाह ले सल्म अपने सुजूद को लंबी कर देते जब उनके नमासे उनके पीट पर होते इससे ये साबित है कि बच्चे मस्जिद में रहते अब कि हम हर बच्चो को हर जगा खड़े होने दे नहींuição हमें दर्मियानर रौहिया सिखाता है हम बच्चो को आने दे जिनमें कुछ बहुत सिंसिर है तो कुछ शरारती भी अब बच्चो के वालिद या कोई बड़े उनके साथ है तो उन्हें उन्हीं के साथ रहने दे और अगर नहीं भी है और कुछ बच्चे जैसे चार या पांच बच्चे सफ में पहले ही से हैं तो ये तो और बहतर होगा कि उन्हें बढ़ों के बीच में ही रहने दे ताकि वो मस्ती से गुरेस करें और खुशू के साथ नमाज पढ़ना सीखें या बच्चों को अलग-अलग सफ में तक्सीम कर दें और अगर वो पहले ही से तक्सीम है तो वैसा ही रहने दें उन्हें ना किसी जगा अगर बहुत ही जरूरत महसुस हो तो बच्चों को नमाज से पहले ही एहसन तरीके से बहुत ही महबत और हिकमत के साथ एक बाजू की और कर दें ना कि पीछे करें लेकिन अगर कोई नमाज शुरू कर चुका है तो बहतर है उसे उहीं रहने दें नमाज में पीछे करना मुनासिब नहीं खास कर उन बच्चों को जो कुछ हद तक बड़ी उम्रके हैं किसे पता है कि किसकी नमाज अल्ला के नजदिक कुबूलियत रखती है देखने में तो ये भी आया कि बड़े लोग ऐसे बड़े बच्चों के नमाज की हालत में उनके सामने से जाने से भी मेरे खराब हुई मतलब हमारे बड़ों में हिकमत ही नहीं है वो जिस चीज के लिए उस बच्चे को रोक रहे उसे चिल्दा रहे वो उसी चीज में और ज़्यादा तकलिफ दे रहे हैं बच्चे की हरकत से तो इतनी तकलिफ नहीं हुए जितनी की ये बच्चे भी बड़े होने के पाथ ऐसा ही करेंगे या फिर मस्जिद आना ही छोड़ देंगे खेर वालिदायन भी मस्जिद में इस बात का ख्याल रखें कि बहुत छोटे बच्चों को जो बिलकुल नहीं समझेंगे वो पेशाब या कोई गंदगी कर सकते हैं तो उन्हें मस्जिद में ना लाए या फिर उन्हें हर चीज़ से फारीग करके लाया जाए और वालिदायन का ये भी एहम रोल हो कि वो अपने बच्चों को हमेशा खास कर मस्जिद भेजने से पहले मस्जिद का इहतराम करना सिखाए मस्जिद के एथिक्स को रिमाइंड करें ताकि बच्चे भी सही तरीके से नमाज पढ़ें और मस्जिद को जो अल्ला का घर है वहां शरारत और मस्ती करने से घुरेज करें और दूसरे नमाजियों की नमाज में भी डिस्टर्बंस ना करें लेकिन मैं सबसे ये दर्खास करूंगा कि मजजिद आए हुए बच्चों के साथ हिकमत से पेश आए और जो बच्चे पहले ही से आकर आगे की सफ में हो तो हमें ये हक नहीं है कि हम नमाज शुरू होने के बाद या बिल्कुल आखिर में आकर उन बच्चों को पीछे धखेल दें और आखिर में इस बात को याद रखें कि नभी सल्लिल्लाहु अलिह सल्म बच्चों से महबत करते हैं और उनके साथ बहुत ही रहम से पेश आते हैं क्या हम भी अपने नभी सल्लिल्लाहु अलिह सल्म की इस सुन्नत को अपनाते हैं दोस्तों इस बात पर गोर करें और सभी वालिदाइन भी इस बात पर गोर करें अपने बच्चों को मजजिद भीजने से पहले और मज़िद में आए हुए बच्चों के साथ तमाम बज़ूर्ग और बड़े जो हिकमत से पेश आए उन्हें मरतबा दे उनके साथ हुसन सुलुक करें और बज़ूर्गों से इमाम से इस बात पर नसीद बिले इस पर और मज़िद जाने और हमारे जो बज़ूर्ग लोग है अलमाय दीन और इमाम तमाम लोग इस बात पर रोशनी डाले और सही तरीके से रहनुमाई करें लोगों की